इन वादियों में गूंजती आवाजें और चहकते पंचियों का शोर सुकून के इन अन्जान रास्तों पे ये हवाएं ले जाएगी किसी और वो को आवशे न रास्तों के बादियों आप्साज में आएग अब वादियों गल्रें पिटरफ ये किन्र पर बार भण चाहएं अब आप्निश्टी थे किन्र वादियों परने पाहएं पूरे बर्फ पहांग तो आज के प्रोग्रम कुछ यहां से भी साध बेद्र होटल से चेक आउट मारके थोड़ा बार ब्रकफ़ास करके, फोड़ा बदствен पुके, यहाँ झीलेंगे आज हम लोग फाइनली स्पिति की तरफ, आज कामार प्रोग्याम नाको जाने का है, ओर ताबो जाने का है, तो फाइनली हम फाइनली ताबो में रुकेंगे और स्पितिय लिए तो लेट्स गो, लेट्स हिट दे रोड इसी के साथ शुरू हुई अपने अगले सफर की शुरुवात ताबो और किसी जगा को अच्छे से देखना हो, तो अरली मॉर्निंग स्टार्ट तो करना बनता ही है तो स्पिती इंटर करने से पहले अभी हम रिकॉंग प्यों रुके हैं यहां पर यह लास एटीम आता है, एस भी आईगा तो यहां से पैसे निकालने के बाद हमने अलविदा कहा रिकॉंग प्यों को और यहां के नजारों को और फिर हुआ एक छोटासा स्टॉप गाड़ी की बैक सीट पर बैठ कर नजारे दिखते तो हैं पर थोड़े से लेट जैसे जैसे हम स्पिती की तरफ आगे बढ़ रहे थे, मौसम, हवा, नजारे, सब बदलते जा रहे थे एड़ पौधो की हर्याली तो मानों पीछे ही चूटती जा रही थी तो अभी हम अन्देवे टू स्पिती हैं, अन्देवे टू नाको हैं पीछे मेरे एक पॉइंट आया है जहां पर हम रुके हैं यहां पर चाइना से आरी है सतलुच और उदर से आरी है स्पिती रिवर तो यहां तो उनका संगम हो रहा है बहुत बीटिफुल पॉइंट है पीछे एक ब्रिजबी बना हुआ है तो काफी अच्छी वैली दिख रही है अभ यहां से आगे स्पिती वैली शुरू हो जाएगा थोड़ी तेर में तो इन उची वैली में ना काफी सारे पत्थर गिरते रहते हैं तो यहां के लोग मानत है कि अगर हम लोग यहां पर मंदिर बनवाएंगे लाइक दिखे देखो माता का मंदिर आओड ओफ नोवेर तो माता रक्षा करती है कि पत्थर ना किरें तो इन लोग की मानता है अच्छी है वहां से इसे काफी मंदिर आपको डिख जाएंगे इन वैलीज में उनकी इंप खाब ब्रिच पार करते ही दुनिया मानों खौबों की तरह ही बदल गई इन बंजर पहाडों की महफिल देख लगा जैसे दुनिया इन ही में कैद है और जब ऐसे नजारे मिल जाएं तो रुकना तो बनता ही है की बंजर आप ही बंजर रवानू जूले, जूले, फ्रम नाको गाइस, हम लोग 100 km की जननी के बाद, कलपा से अराउंड, नाको पहुच चुके है पीछे एक चोटा सा टाउन है, चोटा सा विलेज है, अब हम लोग यहां पर थोड़ा खाना खाएंगे, दिविस एंजॉय करेंगे, रोट ट्रिप बहुत मस जा रही है भी तक, चलो, यहां कि किसी दाबे में खाना गाते है, खाने के तो काफी options मिल जाएंगे नाको में, पर पर हमने खाया नाको फेमस कांगडी धाबा पे, और जैसा नाम वैसा ही सोार, तो नाको में देखने के लिए क्या है, यहां पर एक सेक्रेट लेक है, जहां पर शायद हम लोग नहीं जाएंगे, बाकी यहां पर एक हैली बैड है पीचे और एक टॉप एक नाको का, दो रहा उपर हम लोग अभी वहां तक जा रहे हैं, चलो, चलते हैं उपर तक पहाड़ों पर रुकावटे तो काफी आम बात है लैंड स्लाइड्स होना या रोड को चौड़ा करना कीचड़ वाले रास्ते होना बट द जर्नी मस्ट गो ओन और इन मस्ट गो ओन वाले खूबसूरत रास्तों के साथ हमने फाइनली एंटर किया स्पिती बॉर्डर और फिर निकले स्पिती की वेरी फर्स डेस्टिनेशन गेव मनिस्ट्री स्पिती किलोमेटर की जनी की बात अब हम लोग आए हैं गेव मिनिस्ट्री मेरे पीछे वाव वैड वीच में इतने अच्छे व्यूज आयते इस पीती वैली के वीच में बॉर्डर भी आया था जहां पे चेकिंग हम लोग सोच जैदे कुविड रिपोर्ट की चेकिंग होगी बट हम ऐसे किसी की नियो ही पैस वाटर में थोड़ा बट इंट्रियो कर अगर आए हैं और हम लोग अभी तापो की साइट आया है गेव मिनिस्ट्री देखने हैं तो चलो गेव मिनिस्ट्री दिखा तो मैं दात और बाल के साथ साथ आज तक नाखून भी प्रिजर्वड हैं शांगा टेंजिन एक बुद्धिस मौंग थे हूँ ममिफाइड हिंसेल्फ इन दो 15 सेंचुरी कहते हैं उनके विलिज को एक स्कॉर्पियन के प्लेक का सामना करना पड़ा था और तब उन्होंने विलिज को स्कॉर्पियन से अजादी मिल गई अब इसमें कितनी सचाई है बॉस ये तो नहीं पता सब्सक्राइब के बाद हम लोग टाबो पहुच चुके हैं पीचे हमारा होमस्ते तो आज हम लोगों का वेलकम इन टॉग इसने किया है तोड़ा धका पड़ा हूँ मैं लेकिन यहां पर एक मोनेस्ट्वी है वह शाएद हम लोग एक्स्ट्रोर करने जाएंगे तेखते हैं öt फ्लिवन रख़ते हैं तो आज के संगा थी एंग रुकने जी तो यह रख़ते हैं आज है वह पीच और भाल गाराई है वाड स्केसैं में अन्दरा थिखा तूम आपको वह थै पहले हरा हुन्य है वह तो फिती का प हिछल्द ताबो दिख रहा है और वह मुनिस्ट्री की टॉप दिख रही है चोटी सी हम ताबो शाम को पहुचे थे और उस ताइम तक मुनिस्ट्री बंद हो जाती है तो वह शाम हमने थोड़ा सा शूट करके इस छोटे से विलिज को एक्स्प्लोर किया तो ताबो की मुनिस्ट्री अभी हम लोग भाहर से एक्स्प्लोर कर रहे हैं विकॉस यहां पर बंद हो चुका है तो कल सुबह आएंगे और यहां के अंदर के दर्शन करेंगे अंदर कैमरा भी अलाओट नहीं है तो कोई सेंस भी नी बनता था तो चलो अभी हम लोग अपने होमस्टे में जाएंगे आज यहीं पे खा भी गए थोड़ा चिल मार गे बस कल सुबह हम लोग काजा के लिए निकलेंगे का शब बनता आएंगे अपना आएंगे झाएंगे झाल